हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा नाइन्थ का भूगोल का अध्याय तीन, यानी देखा जाए तो ये कक्षा नाइन्थ का ज्योग्राफी का चैप्टर जो है थर्ड है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिसमें हम drainage सिस्टम के विषय में चर्चा करेंगे, यानी अपवाह तंत्र, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और इस चैप्टर में जो है हम विस्तार पूर्वक जानने की कोशिश करेंगे कि अपवाह तंत्र जो है किस प्रकार जो है इम्पोर्टेंट है। और देखा जाए तो एग्जाम व्यू से ये क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, तो जितना हो सके इसको अच्छे से लर्न कीजिए, समझिए और एग्जाम की अच्छे से तैयारी कीजिए। और ये क्वेश्चन हर समय महत्वपूर्ण रहेगा, इसलिए इसको इग्नोर नहीं कीजिए। चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन आज क्या है।
The next fourth question is most important here. Write a short note of the National River Conservation Plan. There is a most important here, a National River Conservation Plan, NRCP. There is according to drainage chapter, there is a most important point here, National River Conservation Plan, NRCP. The river cleaning program in the country was the initiated with there is a launching of Ganga Action Plan, means GAP, is a in a 1985. 1985, the launch of Ganga Action Plan. The Ganga Action Plan was expanded to the cover other rivers under the National River Conservation Plan. There is a NRCP in the year 1995. There is a most important thing here. The 1995, the under there is expanded to the conservation of your National River Conservation Plan. And there is a most important for here, here the objective of the NRCP is there is improve the water quality of the river and which are the major water source in the country through the implementation of pollution is abatement work. There is a most important question and here answer NRCP. According to drainage, there is the Ganga Action Plan or included in a times is 1985, but NRCP is a 1995 is recognized. There is a most important question here. देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना यानी NRCP पर जो है टिप्पणी करने की बात तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि आपको पता है कि ये चैप्टर जो है काफ़ी महत्वपूर्ण इसी बात पे आधारित है कि यहाँ पर जो है नदियाँ वो जो प्रदूषित हो रही है उसे कितना जो है हमारे पर्यावरण पर नुकसान पहुँचेगा। इसी के अंतर्गत उनको सफाई के लिए जो प्रोग्राम बनाई गई थी उसको हम राष्ट्रीय नदी संरक्षण संरक्षण योजना के अंतर्गत देख सकते हैं। ठीक है, इसमें गंगा एक्शन प्लान भी बनाई गई थी जो कि नदियों की सफाई के लिए जो ये प्रोग्राम चलाई गई थी। तो कई मानने में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है, जो अपवाह तंत्र के अंतर्गत, यानी चैप्टर जो है हमारा बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसी के अंतर्गत ये क्वेश्चन भी बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है कि राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना क्यों बनाई गई, इसको क्या महत्व था, कब बनाई गई, क्यों बनाई गई। तो जनरल सी बात है कि देश में नदी सफाई क्रम कार्यक्रम की शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ पचासी में हुई थी, यानी नदियों को सफाई करने की जो बात चलाई गई थी, जो मुहिम चलाई गई थी, वो उन्नीस सौ पचासी में चलाई गई थी, जब गंगा एक्शन प्लान यानी जीएपी की शुरुआत के साथ हुई थी। यानी गंगा एक्शन प्लान के अंतर्गत जो है नदियों की सफाई करने की जो सिलसिला चली वो कंटिन्यू चलती ही रही। और आज जो है कई मानने में देखा जाए तो नदियों की सफाई करने के लिए बहुत से प्रोग्राम जो है आज सरकार ने एस्टिमेट कर चुकी है। कहते हैं वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना यानी NRCP की जो है गठन की गई थी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना NRCP के तहत अन्य नदियों को जो है कवर करने के लिए गंगा एक्शन प्लान का विस्तार भी किया गया था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है यहाँ पर। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ पंचानवे में जो है राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना बनाई गई थी और इसी के पहले, इससे पहले बनाई गई थी गंगा एक्शन प्लान, जो कि अठारह उन्नीस सौ पचासी में बनाई गई थी। यानी देखा जाए तो इसी को जो है और बेहतर बनाया गया था, विस्तार किया गया था, ठीक है, जीएपी को, यानी गंगा एक्शन प्लान को विस्तार करके जो है उन्नीस सौ पंचानवे में NRCP बनाई गई थी। क्योंकि नदी, एक नदी के बाद यहाँ पर सवाल नहीं उठ रहा था, सवाल उठ रहा था नदियों की साफ कैसे किया जाए, चाहे वो गंगा हो, चाहे कोई भी नदी हो, ब्यास नदी हो, घाघर नदी हो, कोई भी नदी हो। तो इसी के अंतर्गत जो है NRCP बनाई गई और इसके तहत नदियों को जो है साफ़ करने की और उनको जो है कवर करने की बात की गई थी कि इसमें जो है पोल्यूशन अधिक से अधिक न हो सके। कहते हैं NCRP का उद्देश्य प्रदूषण जो है उपशमन कार्यक्रम को जो है कार्यान्वयन के माध्यम से नदियों के जल की गुणवत्ता में सुधार करना था, जो देश में प्रमुख जल स्रोत के रूप में थे। क्योंकि अगर हम नदियों का अगर संरक्षण नहीं करेंगे, पानियों के संरक्षण नहीं करेंगे, तो जनरल सी बात है कि आने वाला समय में हमें शुद्ध वाटर मिलना संभव ही नहीं है, यानी शुद्ध पेयजल मिलना कहते हैं नामुमकिन सी रह जाएगी। और ये देखने को मिला भी है और है भी। आज अगर हम देखें देखिए तो गंगा जो है बिल्कुल दूषित हो चुकी है, काफ़ी प्रदूषित हो चुकी है और ये इंसानों की गतिविधियों के कारण ही हुआ है। लेकिन सरकार ने इसके अंतर्गत राष्ट्रीय नदी परियोजना बनाई है जिसमें सफाई करने की मुहिम चलाई जाती है। लेकिन फिर भी ये बात बहुत ज़रूरी है, सरकार तो अपना काम कर रही है, लेकिन जनता को भी इस बात को समझने की आवश्यकता है कि नदी में के पास पास जाएं तो जो है पोल्यूशन फैलाने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये जो है आपको किसी न किसी रूप में आप तक ही जो है जल पहुँचेगा, चाहे वो भूमिगत के रूप में पहुँचे, चाहे आप गंगा के पवित्र जल के रूप में इसको अपनाओ। तो कहते हैं अगर हम नदियों को प्रदूषित करते हैं तो कई मायने में अपने जीवन को ही प्रदूषित करते हैं। और कहते हैं जो चीज़ आप नदियों में फेंकोगे दोबारा रिटर्न होके आपके घरों तक ही पहुंच जाएगा। तो इसलिए जो है इन बातों पे ध्यान देना है और सरकार के द्वारा बनाया गया NRCP कार्यक्रम को जो है सफल भी बनाना है। कहते हैं सर, सरकार इस पर इतनी सफल नहीं बना सकती जितना जनता जो है बना सकती, क्योंकि जनता ही नदियों का उपयोग करती है, नदियों की देखभाल भी कर सकती है और इसको संरक्षण भी कर सकती है, जिससे आने वाला समय में हर एक बच्चा जो है जो है गंगा का जल, पवित्र जल को जो है पान कर सके। तो काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर जो है हमारे राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के विषय में विस्तारपूर्वक चर्चा की और जानने की कोशिश की है कि जो है यहाँ पर गंगा प्लान क्या था। दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण था, एग्जाम व्यू से इसको नोट जरूर कर लेना और इसको अच्छे से याद भी कर लेना। अगर ये बातें आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलना है। जितना हो सके लाइक से सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे बच्चे तक शेयर करने में आपने Tripan study centre का हेल्प करना है, यानी जितना हो सके इसको शेयर करना है, ठीक है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव अवश्य करें।